चावल की बढ़ती कीमतों ने बड़े बड़े देशों के स्ताफ तेश के कई राज्यों का भी आर्थी गणित बिगाड़ दिया है पिछले कुछ दिनों से लगातार चावल की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है इसलिए कुछ राज्य सरकारे चावल का बड़ी मात्रा में उतादन करने वाले आंदर परदेश जैसे राज्यों से चावल खरीदने का फिलाल मन बना रही है इसमें सबसे आगे केरल है केरल सरकार सीधी आंदर परदेश से चावल की खरीद करना चाह रही है केरल के खाद्या और नागरी का पुर्ती मंतरी जी आर अनिल ने कहा है कि राज्ये सौवा को आंदर परदेश के साथ इस मामले पर चर्चा शुरू कर चुकी है आपको बता देए कि केरल में केवल एक महीने के भीतर चावल की खुजा दामनों में भुरोतरी देखने को मिली है ब्रांडेर मट्टा चावल की कीमते 60-63 रुपे प्रती कीलो देखने को मिल चुकी है एक महीने पहले जिस चावल की कीमत 40 रुपे कीलो थी अब वो बढ़कर 55 रुपे पर पहुँच गई है दरसल आंदर प्रदेश में फसल की कटाई शुरू होने पर ही चावल की कीमतों में कमी आने की संभावना है लेकिन जब तक कटाई शुरू नहीं होती तब तक कीमतों में तेजी बनी रह सकती है ऐसे में राज्य सरकारे दूसरे राज्य सरकारों से चावल खरीदने का मन बना रही है